Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। महिलाओं के नाभि के ऊपर तिल के होने का क्या मतलब होता है? जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, शरीर पर पाए जाने वाले ये काले निशान, जिसको कि हम तिल भी कहते हैं, हमारे भविष्य और चरित्र के बारे में बहुत कुछ बताते हैं। सामुद्रिक शास्त्र में इन तिलों का अपना एक खास महत्व भी माना गया है। इस शास्त्र में महिलाओं और पुरुषों के शरीर पर पाए जाने वाले तिलों का अलग-अलग वर्णन भी किया गया है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को महिलाओं के नाभि के ऊपर तिल के होने का मतलब बताऊंगी। तो वही जानते हैं कि यदि किसी महिला के नाभि के ऊपर तिल पाया जाता है तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि किसी महिला के नाभि के ऊपर तिल होता है तो यह अत्यंत सौभाग्य सूचक माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ऐसी महिलाएं मेहनती और बुद्धिमान होती हैं, जिसकी वजह से इन्हें जीवन में सफलता की प्राप्ति अवश्य होती है। ऐसी महिलाओं को धनी भी कहा जा सकता है, क्योंकि यदि ये नौकरी अथवा व्यापार करती हैं तो उस क्षेत्र में भी इन्हें उन्नति और तरक्की की प्राप्ति अवश्य होती है। ऐसी महिलाओं का वैवाहिक जीवन भी खुशियों से भरा हुआ देखा गया है, क्योंकि इनके पति इन्हें प्रेम करने वाले होते हैं, या यूं कहें कि इन्हें जीवन में प्रेम की प्राप्ति अवश्य होती है। दोस्तों, जिस भी किसी महिला के नाभि के ऊपर तिल होता है, कभी-कभी इनका जीवन संघर्षों से भरा हुआ भी देखा गया है, परंतु ये बहुत ही बुद्धिमानी से उन संघर्षों का सामना करते हुए अंत में विजय की प्राप्ति करते हुए देखी जा सकती हैं। ऐसी महिलाएं अत्यंत व्यवहार कुशल होती हैं, जिसकी वजह से ये सामने वाले का मन मोह लेती हैं। दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं विज्ञान के अनुसार हमारे शरीर पर तिलों के होने का क्या मतलब होता है। विज्ञान के अनुसार शरीर पर तिलों का पाया जाना त्वचा की अतिवृद्धि का सूचक माना जाता है। इसके अलावा मेलानिन नामक तत्व के एक ही जगह एकत्रित हो जाने के कारण ये तिल हमें हमारे शरीर पर दिखलाई पड़ते हैं। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मान्यताएं मानी जाती हैं। विज्ञान की माने तो शरीर पर तिलों का पाया जाना त्वचा की अतिवृद्धि का सूचक या मेलानिन नामक तत्व के एकत्रित हो जाने की वजह से होता है। परंतु यदि शास्त्रों की माने, खास तौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार शरीर पर पाया जाने वाला तिल अपने आप में कई गूढ़ रहस्य छिपाए हुए है, जो व्यक्ति के भविष्य और चरित्र के बारे में बहुत कुछ बतलाता है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में मैं आप सभी को शरीर के अन्य भागों पर तिल होने का मतलब बताऊंगी। आशा करती हूँ कि आज की दी गई सभी जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।